आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GM study में। आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं economics का चैप्टर नंबर वन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी होगा टर्म वन के लिए वो सारे इसमें डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपका इंतजार खत्म हो गया। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे बार बार कि economics का वीडियो लाइए, economics का वीडियो लाइए। सारे सब्जेक्ट का वीडियो हम चैप्टर वाइज आपको कवर करवाएंगे, साथ ही मॉडल पेपर भी इस चैनल के माध्यम से करवाएंगे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी करवाएंगे। ये सब करवाने के बाद आपका तैयारी बहुत ही खतरनाक होने वाला है इस साल, आप टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। ये मेरा टेंशन है सिलेबस को कवर करना। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट मेरे चैनल पर आकर वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। आप लोग अपने दिल से सोचिए कि इस चैनल के माध्यम से जो चीज़ आपको मिल रही है, क्या अदर बड़े चैनल जो है उनके द्वारा क्या आपको पढ़ाया जा रहा है? सिर्फ प्रोत्साहन दिया जा रहा है कि हम आपके सब्जेक्ट को पूरा करेंगे, लेकिन इसमें सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट सारे वीडियो मिल रहे हैं। तो आप मेरे मेहनत को देखिए, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए यार। लगभग 210 220 सब्सक्राइबर है, 1000 सब्सक्राइबर अभी तक से पूरा नहीं हो रहा है। आप लोग हेल्प कीजिए प्लीज़। इससे क्या होता है कि मेरे अंदर एक मोटिवेशन जागेगा जिससे आप लोग के लिए बेहतर से बेहतर क्लास लेकर आऊँगा, ठीक है। Economics का पहला चैप्टर का नाम है वो है आपका व्यष्टि, मतलब होता है सूक्ष्म, ठीक है, यानी अर्थशास्त्र एक परिचय। ये पहला चैप्टर है। इस चैप्टर का जो पहला क्वेश्चन है वो ध्यान से देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है व्यष्टि अर्थशास्त्र में सम्मिलित होते हैं। यदि कोई स्टूडेंट इंग्लिश वाले हैं तो इंग्लिश से भी यहाँ पर सारा क्वेश्चन और ऑप्शन लिखा हुआ आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर क्या है, माइक्रो economics इंक्लूड्स, यानी यहाँ पर बताया गया है क्वेश्चन में कि व्यष्टि अर्थशास्त्र में सम्मिलित कौन है, यानी माइक्रो economics में कौन सम्मिलित है। ऑप्शन नंबर ए व्यक्तिगत इकाई, ऑप्शन नंबर बी छोटे छोटे चर, ऑप्शन नंबर सी व्यक्तिगत मूल्य, या फिर ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से सभी। ध्यान से समझिए, माइक्रो economics में क्या होता है, जो छोटे छोटे उद्योग रहते हैं, ठीक है, छोटे छोटे व्यापार रहते हैं, वो सारे कुछ होते हैं। तो उसके लिए क्या व्यक्तिगत इकाई जरूरी है? जी हाँ, ये भी जरूरी है। छोटे छोटे चर जरूरी है? जी हाँ, यानी यूनिट्स, ठीक है, मापतौल के लिए वो भी जरूरी है। व्यक्तिगत मूल्य निर्धारण, जी हाँ, ये तो बहुत ज़रूरी है, चाहे वो वेस्ट हो चाहे आपका समिष्ट हो, वो सारे में ज़रूरी है। तो यानी ऑप्शन नंबर आपका डी इसका सही उत्तर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा आपका उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, यानी उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किस में किया जाता है? ऑप्शन ए आपका सूक्ष्म अर्थशास्त्र में, ऑप्शन बी है आपका आय विश्लेषण में, ऑप्शन सी आपका समिष्ट अर्थशास्त्र में, ऑप्शन डी है आपका उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यदि आप लोग उत्तर जानते हो तो कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देते जाइए। इससे क्या होगा, आपका प्रैक्टिस जारी रहेगा, ठीक है। आप जैसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हो तो आपके दिमाग में वो चीज़ बैठ जाता है, याद हो जाता है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, यानी सूक्ष्म अर्थशास्त्र में, यही आपका सही उत्तर है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है?
ऑप्शन ए आपका व्यक्तिगत इकाई, ऑप्शन बी आपका अर्थशास्त्र, ऑप्शन सी आपका राष्ट्रीय आय, ऑप्शन डी आपका उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो इसका उत्तर होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, व्यक्तिगत इकाई। देखिए आप लोग क्या कीजिएगा, आप एनसीईआरटी बुक से चैप्टर वन को पढ़ लेना है और पढ़ने के बाद आप इस वीडियो को देखिएगा। इससे क्या होगा कि बहुत सारे क्वेश्चन का उत्तर आराम से मिल जाएगा, ठीक है। तो आप टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत निम्न में किसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन है आपका राष्ट्रीय आय, ऑप्शन बी है आपका पूर्ण रोजगार, ऑप्शन सी है कुल उत्पादन, ऑप्शन डी है उपयुक्त में से सभी। तो इसका जो उत्तर होगा वो है आपका उपयुक्त में से सभी। क्यों, ये ध्यान से समझिए। समष्टि अर्थशास्त्र क्या होता है? इस अर्थशास्त्र में राष्ट्रीय आय का भी अध्ययन किया जाता है, पूर्ण रोजगार का भी अध्ययन किया जाता है और कुल उत्पादन का भी अध्ययन किया जाता है, यानी सभी का अध्ययन होता है, ठीक है। छोटे-छोटे उद्योग वाले ये अर्थशास्त्र नहीं है, ये ब-, ये बड़े मात्रा में अर्थशास्त्र है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, ध्यान से देखिए, व्यष्टि अर्थशास्त्र की शाखाएं कौन सी है? ऑप्शन ए आपका वस्तु कीमत निर्धारित करना, या फिर ऑप्शन बी साधन कीमत निर्धारित करना, या फिर ऑप्शन सी आर्थिक कल्याण, या फिर ऑप्शन डी उपयुक्त में से सभी। तो जो इसका उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी सभी होगा, ठीक है। ऑब्वियसली सभी होगा क्योंकि इसमें वस्तु की कीमत निर्धारित जरूर होगा, साधन की भी कीमत की निर्धारण जरूर होगा और साथ ही आर्थिक कल्याण भी होगा, ठीक है। तो यानी उत्तर सही होगा। ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन और यही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ठीक है। Next question, question number six, ध्यान से देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है उत्पादन के निम्न में से कौन सा साधन है, ठीक है। उत्पादन कहने का मतलब है यदि आप लोग किसी भी चीज़ का उत्पादन करना चाहते हो तो उसके लिए क्या-क्या जरूरी है। ऑप्शन ए में देखिए यहाँ पर क्या है, भूमि जरूरी है सिर्फ, या फिर श्रम जरूरी है, या फिर पूंजी। तो बता दे यदि भूमि रहेगा तो आप वहाँ पर बिना पैसे का कुछ नहीं कर पाओगे, पूंजी भी जरूरी है, और बिना श्रम यानी लेबर यानी मजदूर के बिना आप कुछ नहीं कर पाओगे, यानी ये तीनों जरूरी है। तो इसके लिए क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर होगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, माइक्रोज जिसका अर्थ होता है छोटा, निम्न में से कौन सा शब्द है? ऑप्शन है आपका ए अरबी, ऑप्शन बी आपका ग्रीक, ऑप्शन सी आपका जर्मन, ऑप्शन डी आपका अंग्रेजी। बताना आपको आंसर इसका क्या होगा। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में प्रीवियस ईयर में इसका क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो उत्तर होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका उत्तर होगा ग्रीक। क्वेश्चन नंबर एट है, आर्थिक क्रियाओं के अध्ययन के संदर्भ में अर्थशास्त्र को दो शाखाओं व्यष्टि और समष्टि में निम्न में से किसने विभाजित किया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहे आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन कभी-कभी ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट को भी पूछ दिया जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। तो बताइए इसमें से क्या होगा। ऑप्शन है आपका यहाँ पर option A Marshall, option B आपका रिकॉर्ड, ऑप्शन सी आपका रेगनर फ्रिश, ऑप्शन डी आपका इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका उत्तर क्या होगा। इसका उत्तर होगा option number C Ragnar Frisch, ठीक है, यही इसका उत्तर है। यानी इन्होंने ही दो भागों में बांटा था, एक व्यष्टि अर्थशास्त्र में और दूसरा समष्टि अर्थशास्त्र में। तो चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ यहाँ पर देखिए क्या, अरे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर क्या क्वेश्चन नंबर नाइन, किसने कहा कि अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका मार्शल, बी है आपका रॉबिन्स, सी है आपका एडम स्मिथ, डी है आपका जे के मेहता। बहुत सारे स्टूडेंट तो इस क्वेश्चन का आंसर जानते भी होंगे, तो इसका आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में आप लोग लिख सकते हो। तो इसका उत्तर होगा option number C Adam Smith, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है जिसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर देना है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर दस, सीमित साधन एवं असीमित आवश्यकताओं का विचार किसने दिया? ऑप्शन ए आपका एडम स्मिथ, बी आपका मार्शल, सी आपका रॉबिन्स, डी आपका सैमुअल्सन, ठीक है। यदि आप लोग जानते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर इसका जवाब दीजिएगा। और इतना मेहनत करके हम आपके लिए क्वेश्चन लाते हैं, अदर यूट्यूबर ऐसा नहीं करते हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जो भी नए व्यूअर है, ठीक है।